हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका Self Repair GURUji। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग honda यूनिकॉर्न 150 का Carburetor क्लीन कर रहे हैं। एक एक पार्ट को हम लोग ओपन करेंगे, सब कुछ क्लीन करेंगे और उसके बाद फिर से असेंबल कर देंगे। और आप सोच रहे होंगे कि ये जो Carburetor है ये honda यूनिकॉर्न का है, तो दोस्तों हीरो और होंडा की जितनी भी 150 सीसी मोटरसाइकिल है सब में यही Carburetor, एग्जैक्टली यही Carburetor आपका लगता है। वो यूनिकॉर्न है, वो आपका हंक हो, सीबीजी हो, यहाँ तक कि करिश्मा में भी जो रहता है थोड़ा सा साइज बड़ा आता है, बट यही Carburetor रहता है। उसके बाद हीरो और होंडा के, अ, बहुत सारे 125 सीसी की जो मोटरसाइकिल है उसमें भी यही यूज़ होता है। और बाकी जितनी भी कंपनीज है, यामाहा, बजाज, सुजुकी, उसमें मतलब यही Carburetor नहीं रहता है, बट स्ट्रक्चर वही रहता है। जितने कंपोनेंट्स इसमें है वही कंपोनेंट उसमें भी रहेगा। तो अगर आप इस Carburetor को देख लेंगे कि कैसे इसे हम लोग क्लीन कर रहे हैं, कैसे इसे डिसमेंटल कर रहे हैं, कैसे इसे असेंबल कर रहे हैं, तो किसी भी तरह का Carburetor को आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। तो ये कॉमन होता है। और इसका सेटिंग, जो एयरफ्यूल का सेटिंग होता है वो कैसे करते हैं, तो उसके लिए मैंने बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी बना के रखे हैं। और इसका जो स्क्रू आप ओपन करेंगे, तो स्क्रू जब ओपन करेंगे तो अगर आपका स्पार्क प्लग अगर आप ओपन करके देखिए, अगर उसमें ब्लैक नहीं है, सही शो कर रहा है, कंप्लीट कंबसन हो रहा है और माइलेज से आप खुश हैं, तो इसका जब आप स्क्रू ओपन करेंगे तो वो आपको याद रखना है कि क्या सेटिंग है, उस सेटिंग को आप मत छेड़िए। और अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है, आपका सही से माइलेज नहीं आ रहा है, स्पार्क प्लग काला हो रहा है, तो इसको आप असेंबल करके उसको सेटिंग कर सकते हैं। कभी-कभी जेट जाम हो जाता है। तो ये Carburetor बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में है, बहुत ही ज़्यादा डर्टी है। और ये जिस, अ, मोटरसाइकिल में था, ये honda यूनिकॉर्न 150 में, तो वो मोटरसाइकिल इस Carburetor के साथ अराउंड 1,20,000 किलोमीटर अभी तक कवर कर चुकी है। तो बहुत ही ओल्ड Carburetor है। इसका स्लाइड कट गया है और इसका जो डायफ्राम है वो अभी फटा तो नहीं है, बट थोड़ा सा हार्ड हो गया है। तो बहुत लोग क्या करते हैं कि अगर स्लाइड डैमेज हो गया है, स्क्रैचेज आ गया है, आगे आप देखेंगे इस वीडियो में, तो उसे स्लाइड को चेंज कर देते हैं। बट स्लाइड चेंज करने से काम तो चलता है कुछ दिन, बट एक्चुअली इसका जो बॉडी रहता है वो भी साथ-साथ कट जाता है। तो, तो जो आप नया स्लाइड लगाएंगे वो कुछ दिन चलेगा और वो फिर से उसमें प्रॉब्लम आने लगता है। तो इस Carburetor को, या आपके पास भी अगर कोई ओल्ड Carburetor है, उसका स्लाइड कट गया है, प्रॉब्लम हो रहा है, तो जब तक चले ये सही से आप चलाइए। जैसे कि इसको हम लोग क्लीन करेंगे और कुछ दिन चलाएंगे और उसके बाद कंप्लीट न्यू असेंबली ही हम लोग लगा देंगे, क्योंकि अंदर का जो कंपोनेंट्स है, डायफ्राम, स्लाइड, ये सारे चीज़ में प्रॉब्लम आने लगता है और बॉडी भी कटने लगता है, तो बहुत सारा टेंशन ये देने लगता है। तो एक टाइम के बाद डिपेंड करता है कि carburettor to carburettor, but minimum जो लाइफ रहता है Carburetor का एटलीस्ट फिफ्टी थाउजेंड तक तो आराम से चल जाता है। डिपेंड करता है Carburetor टू Carburetor और क्या बिल्ड क्वालिटी है, और उसके बाद ही प्रॉब्लम आता है जनरली। मेरे पास तो बहुत सारे मोटरसाइकिल और स्कूटर है, मैंने कोई भी Carburetor को ऐसा नहीं देखा है कि वो फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर्स के पहले प्रॉब्लम क्रिएट करे। जो भी स्लाइड होता है जनरली उसके बाद ही कटना स्टार्ट होता है, उसके बाद ही प्रॉब्लम आता है। तो इससे हम लोग अच्छे से क्लीन करेंगे और असेंबल करेंगे। और दोस्तों ये वीडियो थोड़ा सा लंबा बन गया है तो मैं यहीं पे आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ और आगे मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा, उसके बाद आप देख सकते हैं। बहुत लोग बोर हो जाते हैं, बोलते हैं कि GURUji आप इतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देते हैं एक वीडियो में कि मतलब बहुत ही बोरिंग हो जाता है। तो मैं इसमें एक्चुअली मैंने बहुत सारे Carburetor पर वीडियोस बनाए हैं, तो अब आप लोगों को पता ही होगा Carburetor के बारे में, तो मैं इसे शॉर्ट में कंप्लीट कर दे रहा हूँ। हालांकि मैंने कंप्लीट किया है पूरा, एक एक कंपोनेंट को ओपन किया है। और ये जो Carburetor होता है इसमें जो बटरफ्लाई होता है उस बटरफ्लाई के स्क्रू को आपको ओपन नहीं करना है। बटरफ्लाई आप तभी ओपन कीजिए, दो स्क्रू से अटैच रहता है, जब कोई ऐसा रिक्वायरमेंट हो, कोई पार्ट आपको चेंज करना हो, अंदर में आपसे क्लीन नहीं हो रहा, क्योंकि वो जो दो स्क्रू रहता है वो अंदर से लॉक रहता है, तो जब आप उसको ज़बरदस्ती ओपन करेंगे तो उसका लॉक टूट जाता है और फिर आपको वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा बाद में, तो उसको अननेसेसरी आपको ओपन नहीं करना है। और इसमें एक सेंसर लगा रहता है, उसे बोलते हैं TPS sensor, throttle position sensor. तो वो आपके सीडीआई को बताता है कि आपका जो थ्रॉटल है उसका पोजीशन अभी कहाँ है, तो उसी हिसाब से वो परफॉर्मेंस को डिसाइड करता है। और इसको आप देखिए और बहुत ही अच्छे से, अगर आपके पास भी इसी तरह का Carburetor है तो बहुत अच्छे से आप इस पे काम कर सकते हैं। और एक चीज़ आपको और ध्यान देना है, इसमें जितने भी स्क्रूज होते हैं उसको एक सही Screw ड्राइवर के हेल्प से आप ओपन कीजिए। तो जो स्टार हेड स्क्रू होता है उसमें भी अलग-अलग साइजेस होते हैं, तो आपको बहुत ही प्यार से सही Screw ड्राइवर के यूज से उसे ओपन करना है। ये नहीं कि एक ही Screw ड्राइवर से बड़ा छोटा सारे स्टार हेड वाले स्क्रू को आप ओपन करेंगे तो पता चला कि उसका हेड डैमेज हो गया और अलग ही प्रॉब्लम हो गया। तो आपको कोई भी स्क्रू का हेड डैमेज नहीं करना है। और ये सब स्पेशल स्क्रू होता है, अगर एक बार डैमेज हो गया तो फिर इसे खोजना मुश्किल हो जाता है।
और जब आप इसे टाइट करें तो अच्छे से आप टाइट करें, ये नहीं कि इसे लूज ही छोड़ दिए और नीचे से पेट्रोल लीक कर रहा है, और ये नहीं कि आप इसे इतना ज़्यादा टाइट कर दें कि अगली बार ओपन ही नहीं हो रहा है। तो इस बात का भी आपको ध्यान देना है और प्रॉपर Screw Driver के सेट का आप यूज़ कीजिए। और जैसा कि मैंने बताया कि ये जो Carburetor है बहुत ही ज़्यादा ओल्ड है, इसका स्लाइड भी कट गया है और इससे हम लोग फ्यूचर में कंप्लीट असेंबली को ही रिप्लेस कर देंगे और थर्टी थाउजेंड किलोमीटर ये यूज़ करेंगे, उसके बाद कंप्लीट असेंबली को रिप्लेस कर देंगे। और जब भी आप अपने Carburetor को ओपन करें तो उसमें जो डायफ्राम रहता है, एक रबड़ का कंपोनेंट होता है, आप आगे देखेंगे, तो उसको आप एक बार पूरा देख लीजिए, उसके सरकमफ्रेंस के पूरा उसको बॉडी को, कि कहीं उसमें छेद तो नहीं है। अगर वो डायफ्राम फट जाता है, जनरली बहुत अगर ओल्ड होता है तो वो हार्ड हो जाता है रबर और वो फट जाता है। तो उसके बाद प्रॉब्लम क्या आता है कि आप एक्सीलेटर लेंगे बट आपका जो मोटरसाइकिल है उसका आरपीएम इंक्रीज ही नहीं होता है, तो वो प्रॉब्लम आता है ये डायफ्राम अगर फट गया तो। तो आपको अच्छे से चेक कर लेना है, अगर डायफ्राम में प्रॉब्लम है तो आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं, अगर रिप्लेस नहीं करेंगे तो वो फिर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। और या फिर डायफ्राम अगर कमज़ोर हो गया है, ब्रिटल हो गया है, हार्ड हो गया है, तो वो कभी भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, तो वो बेस्ट है कि आप उसे रिप्लेस कर दीजिए। तो यही था। और दोस्तों आपके लिए एक होमवर्क है, आप देखते होंगे जो हंड्रेड सीसी मोटरसाइकिल होता है उसमें अलग तरह का Carburetor रहता है, उसमें जो आपका एक्सीलेटर केबल होता है वो डायरेक्टली स्लाइड से कनेक्टेड रहता है। जैसे ही आप एक्सीलेटर लेते हैं वो स्लाइड आपका ऊपर जाता है, तो वो एक Carburetor होता है। और एक ये दूसरा टाइप का Carburetor है, इसमें जो आपका एक्सीलेटर केबल होता है वो आपका बटरफ्लाई वाल्व से अटैच्ड रहता है, और वो जो आप डायफ्राम देख रहे हैं वो डायफ्राम आपके स्लाइड को ऊपर नीचे करता है। तो आपको बताना है इस दोनों Carburetor का नाम क्या है, दोनों का अलग-अलग नाम होता है। तो ये आपके लिए एक होमवर्क है, आपको इंटरनेट पे सर्च करना है। और अगर आप कुछ सर्च करेंगे तो उस चीज़ को सर्च करने के पीछे आपको बहुत कुछ पता चलेगा। एक चीज़ आप सर्च करने जाएंगे नेट पे तो आपको दस चीज़ और पता चलेगा। तो ये दोनों Carburetor में क्या डिफरेंस होता है, क्या एडवांटेज होता है, क्या डिसएडवांटेज होता है, दोनों का नाम क्या है, सारा कुछ नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ जो कि आपको आंसर करना है कि ये, अ, फोर स्ट्रोक इंजन का Carburetor है तो इसका स्लाइड जनरली कट जाता है एक टाइम के बाद, बट अगर जो टू स्ट्रोक मोटरसाइकिल, अ, जो रहता था R X hundred, Suzuki Samurai, Max hundred, तो मेरे पास एक सुजुकी समुराई है, बहुत दिन से मैंने उसे चलाया नहीं है।
वो अराउंड 22 या 23 इयर्स ओल्ड है, बट उसका Carburetor का स्लाइड अभी भी एज गुड एज न्यू है। तो ये जो टू स्ट्रोक का मोटरसाइकिल होता है उसका स्लाइड जल्दी क्यों नहीं कटता है, ये नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, उसके पीछे क्या रीज़न है आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, आप आगे तक देखिए इसे, और जाने के पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके, और इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों आप सब्सक्राइब करते हैं तो एक मोटिवेशन मिलता है, चैनल ग्रो करता है, बहुत अच्छा लगता है। तो प्लीज़ इसे आगे तक देखिए, और आपके पास भी अगर Carburetor है इस तरह का आपके मोटरसाइकिल में, स्कूटर में, तो आप इस तरह से इसे क्लीन कर सकते हैं और इसके परफॉर्मेंस को एज गुड एज न्यू बना सकते हैं।